Hi everyone, welcome back to the channel Anvesha's creativity. मेरे सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। और आज मैं शेयर करने जा रही हूँ अपनी balcony में कुछ ज़रूरी काम। ज़रूरी काम क्या, दिवाली पास आते ही घर के कोने कोने की साफ़ सफाई शुरू हो जाती है। और आपको तो पता ही है, जो मेरे गार्डनिंग फ्रेंड हैं उनको पता रहेगा कि आ, मुझे अपनी balcony से कितना प्यार है और उसको हमेशा सजा धजा के रखना <laughs> मतलब कि उसको मतलब चाक चौबंद रखना, मतलब कि पौधे अच्छे हों और उसके गमले भी अच्छे हों, स्टैंड वगैरह सब कुछ रंगे हुए हों तो वो अच्छी लगती है देखने में। खाली फूल पौधे उगाना ही balcony को सजाना नहीं होता है। तो मैं आज कर रही हूँ कुछ काम अपनी balcony में, जिसमें कर रही हूँ सबसे पहले तो अपने ये जो स्टैंड है, गमले के स्टैंड, वो पेंट करूँगी। तो पेंट करने के लिए सबसे पहले क्या किया मैंने, एक ब्रश की हेल्प से इसके ऊपर की जितनी भी धूल मिट्टी थी पहले तो उसको मैंने निकाल दिया। उसके बाद में ये मेरे पास था हंड्रेड नंबर का ये सैंड पेपर, आपको किसी भी हार्डवेयर शॉप पर भी मिल जाएगा, स्टेशनरी शॉप पर भी मिल जाता है आजकल तो। तो इससे मैं स्क्रैच कर रही हूँ। इससे क्या होता है ना, जितनी भी रस्ट वगैरह लगी होती है हमारे स्टैंड पर वो निकल जाती है, क्योंकि रस्ट स्टैंड के ऊपर हम गमले रखते हैं और गमलों के ऊपर हम पानी वगैरह भी डालते हैं तो इसमें रस्ट लग ही जाती है। और अगर हम इसी तरीके से इसके ऊपर पेंट कर देंगे तो फिर क्या होता है, वो कुछ दिन के बाद में वहाँ से पेंट पर भी रस्ट लगने लगती है। तो वो चीज़ अच्छी नहीं है, मेरे साथ में हो चुका है। मैं अभी आपको दिखाऊंगी कौन से वाले आ, मेरे स्टैंड में हुआ था ये। तो देखिए, पहले अच्छे से मैंने इसको पूरे से आ, मैंने इसको स्क्रब कर दिया था सैंड पेपर की हेल्प से, और उसके बाद में ब्रश की हेल्प से पहले इसके जितनी भी रस्ट है उसको निकाल दूंगी। उसके बाद में एक सूखे कपड़े से भी अच्छे से साफ़ कर लेना है। और ये जो भी स्टैंड होते हैं ना हमारे, इसके ऊपर आपको समय समय पर पेंट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि इससे ये नए बने रहते हैं। क्योंकि एक बार इसके अंदर जंग लगनी शुरू हो जाती है तो फिर ये बहुत जल्दी गलते हैं और फिर ये टूट जाते हैं। ये मैंने लोकल मार्केट से ही लिए थे। अभी मुझे कुछ और प्लांटर स्टैंड भी ख़रीदने हैं, अपनी balcony का मेकओवर करना है पूरी तरीके से, तो उसमें फिर आपको आगे बताऊंगी। ये देखिए, ये रस्ट लगी हुई है कितनी ज़्यादा है ना, तो इसको मैं निकालूंगी सैंड पेपर की हेल्प से। ये दूसरा वाला स्टैंड दिखा रही हूँ आपको, इसमें कितनी रस्ट लगी हुई है। ये नीचे वाला लगा हुआ है और ऊपर वाली मैंने स्क्रब कर दी है, तो इसके अंदर से काफ़ी धूल निकली है, काफ़ी रस्ट निकली है। तो ये ज़रूर हमें स्क्रब करनी चाहिए। अब देखिए, स्क्रब कर दिया मैंने, उसके बाद में बिल्कुल साफ़ कर दिया ब्रश की हेल्प से भी और कपड़े की हेल्प से। तो अब मैंने क्या किया है, मैंने लिया एक ये प्लास्टिक वाले ग्लव्स आपको किसी भी मेडिकल शॉप पर मिल जाते हैं। और ग्लव्स लिए हैं, ये लिया है मैंने सिंथेटिक इनेमल, नेरोलैक का लिया है मैंने, ये हाई ग्लॉस है। और ग्रीन कलर का मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ग्रीन कलर का स्टैंड जो होता है वो देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है, इसीलिए मैं ग्रीन कलर का यूज़ कर रही हूँ। और ये मेरी एक डब्बी है, इसका price I think seventy five rupees है और ये हंड्रेड ग्राम की है, hundred gram sorry two fifty gram की है। तो ये कुछ इस तरीके से हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपीज़ से थोड़ा सा कम था आई थिंक. तो टू फिफ्टी ग्राम की ये डब्बी में मैं अपने ये सारे प्लांटर स्टैंड जो हैं उनको पेंट करूँगी। और चूँकि ये oil paint होते हैं तो oil paint के अंदर अगर आपको दिखाऊं मैं तो ऊपर ऊपर ऑयल होता है और नीचे के साइड में पेंट होता है। तो सबसे पहले तो मैं पहन लूँगी अपने ग्लव्स। ये ग्लव्स बहुत ज़रूरी हैं, बड़े काम में आते हैं जब हम पेंट करते हैं, क्योंकि इससे हमारे हाथ ख़राब हो जाते हैं और फिर उसके बाद में इनको बहुत मुश्किल होता है क्लीन करना। तो मैंने ग्लव्स पहन लिए हैं, ये डिस्पोजेबल वाले ग्लव्स हैं, ये बहुत ही आराम से मिल जाते हैं आपको, दस पंद्रह रुपये के मिलते हैं। और साथ में ज़रूर रखना एक कपड़ा, कोई भी पुराना कपड़ा जो बेकार कपड़ा होता है वो, क्योंकि कहीं पर भी पेंट गिरता है तो उसको क्लीन करने के लिए हमें चाहिए। और साथ में ये ज़रूर रखना टरपाइन ऑयल, यानी कि तारपीन का तेल जो होता है, अगर आप भी पेंट करते हैं तो ये बहुत ज़रूरी होता है तारपीन का तेल। तो देखिए मैंने थोड़ा सा कपड़ा लिया, उसको इस तरीके से फोल्ड कर दिया तीन चार बार। और अब ये पेंट जो मैंने लिया था उसको मैंने अच्छे से मिक्स किया लगभग पंद्रह मिनट तक, जिससे कि नीचे बैठा हुआ जो पेंट था वो निकल करके बाहर आ जाए। तो मैं आपको दो तरीके से आज पेंट करके दिखाऊंगी। पहले वाले में तो मैंने क्या किया, पेंट को अच्छे से मिक्स कर लिया और अब मैंने लिया है ये कपड़े के ऊपर, कपड़े के ऊपर लिया और इस तरीके से पेंट कर रही हूँ। तो इस तरीके से इसको देखते आप देखिए कि कितने आराम आराम से धीरे धीरे हाथ से करना है। और कपड़े के ऊपर जो हम पेंट लेते हैं उसको बहुत ही थोड़ा थोड़ा लेते हैं, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा पेंट लेंगे तो ये गिरेगा। तो पहला मैंने इस तरीके से करके देखा और दूसरा मैं करूँगी ब्रश की हेल्प से। तो देखने के बाद में पूरा दोनों करने के बाद में फिर आपको बताती हूँ कि कौन सा वाला ज़्यादा कारगर या कौन सा वाला ज़्यादा इजी रहा। हालांकि मैं कपड़े वाले से कर रही थी तो इससे करने में मुझे थोड़ी सी दिक्कत ये आ रही थी कि कपड़े के ऊपर जब हम पेंट लगा करके अपने स्टैंड के ऊपर पेंट कर रहे थे तो क्या हो रहा था ना कि स्टैंड के ऊपर पेंट टिक नहीं रहा था, यानी कि हम उसको स्क्रब कर रहे थे स्टैंड को, तो थोड़ी सी दिक्कत आ रही थी करने में। तो मैंने एक स्टैंड तो इसी से कर दिया था कपड़े से, लेकिन जो सेकंड स्टैंड था, बाकी के जितने भी स्टैंड थे वो सब मैंने अपने ब्रश की हेल्प से। तो दो स्टैंड करने के बाद में पेंट मैं ये दूसरे दो स्टैंड भी लेकर के आई हूँ, जो अभी मैंने हाल ही में दो या तीन महीने पहले पेंट किए थे, लेकिन ये मैंने वॉल पेंट से पेंट किए थे। तो आपको स्ट्रांगली मैं रिकमेंड करूँगी कि कभी भी जब भी पेंट करें, आप ऑयल पेंट से करें आयरन के स्टैंड, ठीक है। तो ये देखिए मैंने सारे स्टैंड ऑयल पेंट से ही किए हैं और कितना अच्छा कलर आया है। और जो मैंने वॉल पेंट से किए थे उससे दो महीने के बाद ही काफ़ी रस्ट लग गई थी। तो मैं आपको बहुत ज़्यादा मेरी रिक्वेस्ट है कि आप कभी भी अगर चाहते हैं अपने स्टैंड को लॉन्ग लाइफ तक चलाना तो कभी भी वॉल पेंट का यूज़ ना करें, हमेशा oil paint का ही यूज़ करें। oil paint थोड़ा सूखने में टाइम लेते हैं, लेकिन वो बहुत अच्छे से कलर भी आते हैं और लग चलते भी खूब हैं। अब देखिए स्टैंड को पेंट करने के बाद में मेरे पास ये थे कुछ गमले दूसरी वाली balcony के, तो उनको भी अब पेंट करने की बारी आई। और आज मेरी balcony ये देखिए पूरी जंगल बनी हुई है, पूरे सारे गमले मैंने पीछे वाली balcony के, मतलब यही वाली balcony के सारे एक साइड में लगा दिए हैं। हालांकि जगह बहुत छोटी है तो इस वजह से पेंट करने में बड़ी दिक्कत आ रही है, लेकिन चलिए मुझे शौक़ है इसलिए करती हूँ। तो ये देखिए अभी गमले ले आई हूँ और इसके लिए जो मैं पेंट यूज़ कर रही हूँ ये है नेरोलैक का वॉल पेंट, जो कि है बेस पेंट वाइट कलर का। और इसके अंदर मैं पानी नहीं ऐड करूँगी क्योंकि अगर मैं पानी ऐड कर दूँगी तो इसकी बहुत ही थिक लेयर नहीं रहेगी, और अगर थिक थिक लेयर नहीं रहेगी तो एक बार पानी गिरने पर ही गमलों पे ये पेंट उतर जाएगा। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि कभी भी आप करें तो ये वाला पेंट सही है। ये वन फिफ्टी रुपीज़ पर लीटर ये पेंट आता है। और ये देखिए ये बेस पेंट है, जैसा कि मैंने बताया स्मूथ फिनिश में है, नेरोलैक का ब्यूटी पेंट इसका नाम है। और इसके अंदर मैं कलर ऐड करने के लिए मिला रही हूँ ये यूनिटिंट का स्ट्रेनर है। ये यूनिटिंट का पहले मैं थर्टी टू रुपीज़ का लेती थी, लेकिन अभी थोड़ा सा कॉस्टली हो गया तो ये फोर्टी रुपीज़ का मिला है। तो आपको जो भी कलर जितना भी डार्क करना है उतना ये ऐड कर सकते हैं। तो मुझे ये वॉयलेट कलर बनाना था तो मैंने वाइट कलर के अंदर अपने अंदाजे से ये स्ट्रेनर को ऐड कर दिया है, यानी कि पेंट को ऐड कर दिया है। और पेंट ऐड करने के बाद में जो सबसे बड़ा और सबसे ज़रूरी स्टेप है वो ये है कि इस पेंट को आप जितना ज़्यादा मिक्स करेंगे, जितनी देर तक ज़्यादा मिक्स करेंगे, उतना अच्छा और फिनिशिंग के साथ में कलर निकल कर के आता है। अगर आपने ऊपर ऊपर से इसको मिक्स कर दिया तो आपका पेंट जो है, जब आप पेंटिंग करेंगे या आ, गमलों के ऊपर पेंट करेंगे तो ये इसके स्ट्रोक्स चमकेंगे और उतनी फिनिशिंग नहीं आएगी। तो लगभग आप पाँच से सात मिनट इसको मिक्स करने के लिए ज़रूर दें अगर आप पेंट करते हैं। और ये वाला पेंट जो है वो सीमेंटेड और आप मिट्टी के गमलों पर दोनों पर कर सकते हैं, क्योंकि इस वाले पेंट से आपके गमलों के जो पोर्स होते हैं वो बंद नहीं होंगे। अगर इसकी जगह आप oil paint करेंगे तो oil paint से एक या दो बार में तो नहीं, लेकिन हाँ अगर आप रेगुलर बेसिस पर oil paint का यूज़ करते हैं तो आपका oil paint करने से चाहे वो सीमेंटेड गमला हो चाहे वो मिट्टी का गमला हो, आपके गमलों के जो पोर्स होते हैं ना वो बंद हो जाते हैं। तो ये देखिए अच्छे से मैंने खूब मिक्स कर लिया है पाँच से सात मिनट तक, और फिर भी इसके ब्रश के अंदर से पेंट निकल रहा है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि ये जो पेंट आपको दिख रहा है ना पर्पल पर्पल सा, ये इस तरह का पेंट नहीं दिखना चाहिए। इसको अच्छे से और मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद में हम अपने सभी गमलों के ऊपर इससे पेंट करेंगे। और इससे पेंट करने के लिए आपको सिर्फ एक ही कोट काफ़ी है। अगर आप चाहें तो डबल कोट भी कर सकते हैं, मैं तो एक ही कोट करती हूँ, उसी से काफ़ी अच्छा कलर चढ़ जाता है। और एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि जब भी गमला पेंट करें उससे पहले अपने गमले को अच्छे से एक तो स्क्रबर की हेल्प से स्क्रब कर लें और उसके बाद में सूखे कपड़े की हेल्प से पोंछ लें, यानी कि डस्ट जितनी भी लग जाती है वो ज़रूर कर लें। ये काम मैं कर चुकी हूँ। इसी सारे गमले पेंट करने के बाद में रात भर के लिए मैंने छोड़ दिया था ऐसे ही, और अगले दिन मैंने ये स्टैंड में गमले अपने सारे फिक्स कर दिए और कुछ इस तरीके से लग रहे हैं। अभी कुछ गमले पेंट करने को रहते हैं, वो किसी और वीडियो में आपके साथ में शेयर करूँगी balcony का मेकओवर और सजावट। फ़िलहाल आज का वीडियो इतना ही था। कैसा लगा आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए विद बेल बटन। इसी टाइप की वीडियो आगे भी देखने के लिए। जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, be happy, be active, अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। Bye bye.